मध्य काल के संतों में सैन नाम अग्रणी हैं उन्होंने पवित्रता और सात्विक्ता पर जोड दिया, उन्होंने लोगों को सत्य अहिंसा और प्रेम का संदेज दिया, वे सभी मनिशों में इश्वर के दर्शन करते थे, लोग उनके उपदेशों से इतने प्रभावित होते कि दूर दूर से उनके पास खिचे चले आते थे सची मानोता का संदेश देने वाले संत एवं सेंस समाज के आराध्य संत शिरोमणी सेंजी महराज की आयोजक सेंसमाज उत्सो समीती के अधिक्ष राकेश परमान नाना ने बताया कि इस आयोजन में बैटमा नगर्व आसपास के गाउं से समाज बंदुव गण मान्य भक्तगण अत्यदिक संख्या में पधारे सेंसमाज बैटमा आये सभी भक्तगणों का रधे से आभार प्रकट करता है बैटमा इंदौर से राजेंदर सुर्यमंशी की रिपोर्ट वाल कि आपगे से हाँे है वाल कि से बन्या वाल कि से का बापगे भक्तगण की बन्याया में नहीं है आज 723 सेंजी महराज की जनम का हमने प्रोग्राम रखा है सेंजी महराज का और आज सभी के सयोग से सभी के आनन से यह आयरोजग सेंजी महराज का सबका सयोग अच्छा मिला हमारे गुरुदेव का आज सेंजी समाज का सनिमत सासो तेविसिय जनम दिशव बनाए गया है बड़े दोमदाम से बनाए गया यहां पे सब राजबड़े वाले का सबका सयोग सेंज समाज बेटमा का भी सयोग बहुत बड़े आज सबका अच्छा रहा आज और ऐसा आयोजग हम बिन्ती करते हैं सेंजी महराज नारायनी माता से बिन्ती करते हैं कि ऐसे कारीक्रम होते रहें बड़े होते रहे हैं सबके सयोग मिलता रहे और जो भी है नाराहिन मतले समाज आपके आज बेटमा नगर राजबड़ा चोक पर सेंजी महराच जो की सेंज समाज के गुरू है और भगवान भी है उनकी जहेंती साथ सो तेविस्वी जहेंती बड़ी ही धुमधाम से नगर के सेंज समाज के तुवारा बड़ी धुमधाम से मनाई गई इसमें जो है अनेक लोगों ने इसमें भाग लिया और मा नाराणी और सेंजी महराच की आरती की और इसे सफल बनाया सेंज समाज बेटमा सभी नगर के वासियों का बहुत बहुत आबार प्रकट करता है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें